दुर्गा पूजा आने वाली है, करवा चौथ आने वाला है, करवा चौथ में फिर भी 14 डेज है। अगर आप दुर्गा पूजा के लिए अपना hair spa करना चाहते हैं तो एक बार आप hair spa कर सकते हैं। अगर आप करना चाहते हैं करवा चौथ के लिए तो दो बार इस वाले hair spa को कर सकते हैं, क्योंकि इससे आपके बाल ना ही सॉफ्ट होंगे पर ग्लॉसी भी होंगे। आज की इस वीडियो में आपसे शेयर करने वाली हूँ कैसा है DIY hair spa treatment, जिसको करने से आपके बालों में सॉफ्टनेस भी आएगी। केराटिन कराया है तो भूल जाओ, रिबॉन्डिंग कराई है तो भूल जाओ, hair spa कराया है, पार्लर से महंगे ट्रीटमेंट्स कराए हैं तो भूल जाओ। बस कहने का मतलब ये है कि अगर आपने वो कराए हैं तो भी ऐसे आप अप्लाई कर सकते हैं, नहीं कराए हैं तो भी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं, जिससे कि आपके बाल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी होंगे। इसमें कुछ और आपको अलग से नहीं करना है, बस घर में आपकी जो सामग्री पड़ी है ना उनको मैच करना है और अप्लाई करना है, that's it. तो इसको कैसे करना है, क्या क्या आपको चाहिए, ये सब कुछ मैं आपको समझाऊंगी। उसमें बढ़ने से पहले ये भी समझ लो, अगर आपको ब्रेकेज का इश्यू होता है, हेयर ब्रेकेज का, तो तब आपके बाल लंबे नहीं हो पाते। तो अगर आपके लंबे और घने बाल आपको करने हैं तो इसके लिए भी वाला hair spa बहुत अच्छा है, क्योंकि आपके बाल लंबे तभी होते हैं जब आप अपने हेयर ब्रेकेज की प्रॉब्लम को पहले फिक्स कर लो। हेयर ब्रेकेज यानी कि बालों का बीच से टूटना, तो अगर आपके बाल बीच से टूट रहे हैं ना तो उसके लिए आप ये वाला hair spa ज़रूर करिएगा और दोबारा दोबारा आप कर सकते हैं, जिससे कि आपके बाल लंबे भी होंगे। चलो जल्दी से बात कर लेते हैं। Hi guys, welcome to my channel, मैं हूं अंजना। I hope कि आप सभी बहुत बढ़िया होंगे। सो, सबसे पहले तो इस वाले hair spa को करने के लिए आपने लेना है कॉर्न स्टार्च। देखिए जो कॉर्न स्टार्च होता है वो फोर मंथ्स की वैलिडिटी के साथ आता है, ठीक है। उस तरह के कॉर्न स्टार्च आपको मिल जाते हैं। जैसे आलू होता है, पोटैटो होता है, उसमें एक स्टार्च होता है, होता है ना, तो वही स्टार्च आपको कॉर्नफ्लावर या कॉर्न स्टार्च में मिल जाता है। ये वाइट कलर का होता है, फोर मंथ्स की वैलिडिटी के साथ ये आ जाता है। इस तरह का कॉर्न स्टार्च आप ले लेंगे। तो आपको ऐसा कोई भी कॉर्न स्टार्च लेना है। उसके बाद आपने इसमें डाल देना है कोकोनट मिल्क। जो कैंड वाले कोकोनट मिल्क होते हैं वो आप डाल सकते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कैंड वाले कोकोनट मिल्क आपके आसपास नहीं है या आप नहीं कर सकते हैं उसको अरेंज, या आप नहीं यूज़ कर सकते हैं उसको, तो आप क्या करें, आपके घर में जो नारियल आता है, जो पूजा में यूज़ होता है, वो सिंपल कच्चा नारियल आपको लेना है और उसको आप यूज़ कर सकते हैं। तो वो जो नारियल होता है ना, उसके कुछ ऐसे पीसेस आप ले सकते हैं, ठीक है। आप इसको अच्छे से काट लीजिएगा और उसके बाद इसमें आप डालेंगे वाटर। अगर आपके घर में हार्ड वाटर आता है तो वो मत डालिए, जो सिंपल प्लेन वाटर आता है वो आप डालिए। ड्रिंकिंग वाटर आप चाहे तो वो यूज़ कर सकते हैं। इसके अंदर आप डाल देंगे और उसके बाद आप इसे अच्छे से ग्राइंड कर देंगे, ब्लेंड कर लेंगे। ब्लेंड जब अच्छे से हो जाएगा उसके बाद आप इसको निकाल देंगे। इसको निकालने के बाद आपको जो मिलेगा वो टेन टू ट्वेल्व स्पून के अराउंड मिल जाएगा, ठीक है। दस से बारह बड़ी चम्मच आपको मिल जाएगा। और इसमें अब डाल देंगे आप कॉर्न स्टार्च। कॉर्न स्टार्च जब आप लेंगे तो आप उसमें ना साथ में धीरे धीरे करके डालेंगे, क्योंकि मैं इसे डबल बॉयलर मेथड की हेल्प से ना थोड़ा सा बॉईल कर रही हूँ। जब भी आप डबल बॉयलर मेथड की हेल्प से बॉईल करते हैं तो आपको एक एक करके डालना है, ऐसे नहीं कि सारी स्पून आप एक साथ डाल देंगे। तो एक स्पून डालिए, फिर इसे मिक्स करिए, दूसरी स्पून डालिए, फिर मिक्स करिए, तीसरी स्पून डालिए, फिर मिक्स करिए। ऐसे में क्या होता है कि उसकी जो कंसिस्टेंसी होती है ना वो अच्छी सी आप कर पाते हैं। जब तक अच्छी कंसिस्टेंसी नहीं होगी फिर क्या मज़ा आएगा hair spa करने का, है ना। तो इसलिए आप इसे धीरे धीरे करके डालिएगा और अच्छे से आप साथ में ना स्पून को मूव करते रहिएगा।
ऐसा करने से क्या होता है, आपको जो भी कंसिस्टेंसी मिलेगी इस वाली क्रीम की वो बहुत ही अच्छी आएगी, बहुत ही बढ़िया वाली कंसिस्टेंसी आएगी। जब अच्छी कंसिस्टेंसी आपको मिल जाएगी उसके बाद आप इसको निकाल दीजिए। अब आपको दिख रहा होगा कि थोड़े बहुत लम्स भी हैं, which is not a problem, कोई बात नहीं। लम्स हैं तो आप इसे छान लीजिए, राइट। जब आप इसे फिल्टर करोगे तो आपके जो लम्स हैं वो ऊपर ऊपर आ जाएंगे और बाकी सरफेस पे जो आएगा, बॉटम पे जो आएगा, वो बहुत ही अच्छा सा आपको दिखेगा कि एक तरह से आपकी केराटिन की क्रीम दिख रही है। अभी आपको दिख रहा होगा कि काफ़ी थिन कंसिस्टेंसी का दिख रहा है, लेकिन आप थोड़ा सा वेट करेंगे तो वो अपने नॉर्मल से टेम्परेचर में आ जाएगा। जब वो एक नॉर्मल से टेम्परेचर में आ जाएगा उसके बाद आप इसे अप्लाई कीजिए। आप इसे अपने पूरे स्ट्रैंड्स पे अप्लाई कीजिए, from roots till the end, क्योंकि रूट्स जो होते हैं वहाँ पे आपके बेबी हेयर ज़्यादा दिखते हैं और एंड्स में क्या होता है, आपके बाल जो हैं वहाँ से ज़्यादा डैमेज होते हैं। और उसके बाद आप अपने बालों को थोड़ा बांध लेंगे। आप इसे रखेंगे 15 टू 30 मिनट्स, ठीक है। 15 टू 30 मिनट्स आपने रख लिया है और उसके बाद आप अपने बालों को पानी से ही रिंस करेंगे, क्योंकि एक तरह का स्टार्च है ये। वैसे आपके जो बाल हैं ना उनमें कोटिंग से चढ़ा देता है। जब आप इसे पानी से वॉश करेंगे या बाल धोएंगे तो तब हेयर वॉश के टाइम पे ना सारे के सारे जो आपका कॉर्न स्टार्च है वो अच्छे से निकल जाएगा। जब कॉर्न स्टार्च प्रॉपरली निकल जाए उसके बाद आपने लेनी है एलोवेरा जेल। मैं आपको हमेशा बोलती हूँ कि एलोवेरा जेल आपके बालों को मॉइस्चर देती है बहुत ही अच्छा। अगर आपके बालों में मॉइस्चर नहीं है ना, आपके hair breakage का प्रॉब्लम कभी सॉल्व नहीं होगा। तो इसलिए आपने क्या करना है, थोड़ा सा एलोवेरा जेल लेना है, अपने हाथ पे ऐसे रब करना है। इससे क्या होता है, हीट जनरेट होती है और जो पार्लर वाली हीट होती है 370, 375 फ़ारेनहाइट वाली, उतनी हीट नहीं चाहिए होती है आपके बालों को, और वो वैसे भी आपके बालों को ना ख़राब करती है। तो आप क्या करें, अपने हाथों में ही ऐसे हीट जनरेट करें और उसके बाद इसे अपने बालों पे आप अप्लाई कर सकते हैं। इसे अच्छे से आप अपने बालों पे अप्लाई कर लो और बस बालों को टॉवल ड्राई करना चाहें तो टॉवल ड्राई कर सकते हैं, एयर ड्राई करना चाहें तो एयर ड्राई कर सकते हैं, जो भी आपको सही लगे। बालों को अच्छे से बस ड्राई करना है और उसके बाद आपके बाल बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी होंगे, सिल्की भी होंगे। इस वाले hair spa को ज़रूर करिएगा। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा। दुर्गा पूजा से पहले एक बार तो hair spa आप कर ही लो, और अगर आपको लगता है कि करवा चौथ है तो उससे पहले दो बार कर लो, क्योंकि करवा चौथ में 14 डेज हैं। डेफिनेटली इसे करिएगा। ये मैच कैसा लगा आपको उन चीज़ों का कॉमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। I will see you next one, तब तक के लिए टेक केयर।